तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दो ऐसे विभागों की जिसमें गवर्नमेंट वैकेंसी निकलने जा रही है। करीब बीस हज़ार से ज़्यादा पदों पे आपके आवेदन मांगे जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, हम बात करेंगे सचिवालय और FCI भर्ती के बारे में। इसमें आपको फॉर्म कैसे आवेदन करना है और आपके यहाँ पे आवेदन की तिथि कब रहने वाली है, पूरी डिटेल आपको बताने वाले। सैलरी पैकेज भी आपको काफ़ी अच्छा दिया जाएगा। इंटरेस्टेड कैंडिडेट वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखिएगा, पूरा डिटेल में आपको वैकेंसी के बारे में अपडेट देने वाले हैं। अब बिना किसी देरी के दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे सचिवालय भर्ती के बारे में। आपके ग्रुप बी और ग्रुप डी के पदों पर आवेदन मांगे जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आपकी जो वैकेंसी के जो पद रहेंगे, समीक्षा अधिकारी, security officer, clerk grade second और मल्टीटास्किंग स्टाफ के पद आपके रहने वाले हैं, जिसमें समीक्षा अधिकारी और सिक्योरिटी ऑफिसर के लिए ग्रेजुएशन होना जरूरी है। ग्रेजुएशन आपको बता दूं कि किसी भी फील्ड में चलेगी। यहाँ पे बीए, बीकॉम, बीएससी, बीटेक कुछ भी कर रखा हो तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। अगर क्लर्क की पोस्ट के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं तो ट्वेल्थ पास होना जरूरी किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से। इसके अलावा मल्टीटास्किंग एमटीएस की पोस्ट के लिए दसवीं पास मिनिमम मांगा गया है। आगे दोस्तों हम बात करेंगे बाकी के अदर डिटेल की, जैसे यहाँ पे आयु सीमा आपकी क्या रहेगी, तो अट्ठारह वर्ष से लेकर के चालीस वर्ष के बीच में आपकी एज लिमिट मांगी गई है। वैकेंसी के अंतर्गत आने वाले पदों के बारे में आपको बता देता हूँ, कैटेगरी वाइज कितनी पोस्ट आपकी रहेगी पूरा डिटेल में मैंने मेंशन कर दिया। आपके टोटल मिला के बारह हज़ार चार सौ इक्यावन पदों पर वैकेंसी निकलने जा रही है। वैकेंसी के लिए दोस्तों यहाँ पे पूरा आवेदन का तरीका रहेगा, ऑनलाइन मोड आपका रहने वाला। ऑफिशियल वेबसाइट भी मैंने मेंशन कर दी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप आवेदन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको वैकेंसी के फॉर्म के आवेदन स्टार्ट होने का वेट करना पड़ेगा। परीक्षा का पैटर्न दोस्तों आप देख सकते हैं पूरा डिटेल में, यहाँ पे इंग्लिश आएगी, आपकी रीजनिंग आएगी, इसके अलावा मैथ आएगी और यहाँ पे जनरल अवेयरनेस आपकी पूछी जाएगी। टोटल मिला के दो सौ नंबर का आपका पेपर होने वाला है। चयन प्रक्रिया आपकी जो भी यहाँ पे मेरिट लिस्ट निकलेगी उसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी करवाया जाएगा। वेतनमान की बात करें तो समीक्षा अधिकारी के लिए चालीस हज़ार रुपये, सिक्योरिटी ऑफिसर के लिए भी चालीस हज़ार रुपये, क्लर्क ग्रेड सेकंड के लिए बत्तीस हज़ार आठ सौ और मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए पच्चीस हज़ार छह सौ रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। और दोस्तों आवेदन शुल्क वैकेंसी के लिए जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये, एससी एसटी महिला के लिए कोई भी चार्जेस नहीं रहेंगे। सत्ताईस जनवरी आपके आवेदन की तिथि रहेगी, लास्ट डेट आपके यहाँ पे सत्ताईस फरवरी रहने वाली है। तो दोस्तों आवेदन जरूर कीजिएगा ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके। अब चलते हैं यहाँ पे दूसरे विभाग की तरफ। दूसरी वैकेंसी दोस्तों आपके भारतीय खाद्य निगम FCI की तरफ से निकाली जा रही है। Computer operator, food safety officer, clerk और वॉचमैन और पियोन के पदों पर आपकी वैकेंसी निकलने जा रही है। और दोस्तों वैकेंसी के आवेदन आपके बहुत ही जल्दी स्टार्ट होने वाले हैं। इसके अलावा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए twelfth pass, food safety officer के लिए ग्रेजुएशन, क्लर्क के पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास, वॉचमैन के पोस्ट के लिए आठवीं पास और पियोन के पोस्ट के लिए दसवीं पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। वैकेंसी के लिए सिलेक्शन प्रोसेस आपका यहाँ पे शॉर्ट लिस्टिंग की जाएगी, उसके बाद में इंटरव्यू भी कंडक्ट करवाया जाएगा। एज लिमिट का क्राइटेरिया वही आपका रहने वाला है, मिनिमम अठारह साल और मैक्सिमम चालीस साल का। एस सी एस टी को पाँच साल का, ओबीसी को तीन साल का और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को आठ साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। दोस्तों पेमेंट ऑफ फीस की अगर बात करें तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को साढ़े चार सौ रुपये, वहीं एस सी एस टी फीमेल और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को ढाई सौ रुपये फीस के पेमेंट करने पड़ेंगे। ऑनलाइन पेमेंट आपको करना पड़ेगा। इक्कीस जनवरी आपके यहाँ पे आवेदन की तिथि रहेगी, बीस फरवरी लास्ट डेट आपकी रहने वाली है।
डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से अपलोड करने हैं तो रिसेंट फोटोग्राफ, सिग्नेचर, दसवीं बारहवीं के मार्कशीट और सर्टिफिकेट आपको अपलोड करने पड़ेंगे। तो दोस्तों ये आपके दो विभागों में वैकेंसी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा और डायरेक्ट जैसे ही आपका आवेदन स्टार्ट होंगे पूरा डिटेल में आपको वैकेंसी का आवेदन भी करके बताऊंगा। लेकिन दोस्तों फिर भी आप वैकेंसी को एक बार वेरीफाई जरूर कर लीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।